नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्तों पस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपून जानकारी लेकर के आप सभी आम को तो बेहद पसंद करते हैं लेकिन हर मौसम में ये नहीं मिल सकता है लेकिन आम की पत्तियां ऐसे चीज हैं या ऐस हैं जो कि आपको सालों हर मिल सकती हैं तो आए आज हम सभी आम की पत्यों से किन बिमारियों का एलाज कर सकते हैं और क्या-क्या वाइदे हो सकते हैं इस बारे में जानते हैं हर किसी को आम खाना पसंद होसा हुआ है क्या आपको पता है कि आम की पत्तियां भी अद्भूत लावों से भरपूर होती हैं आम की पत्तियां और शधिय और उपचारी कुनों से भरी हुई होती हैं आम के पत्ते लाल या बैंगनी होते हैं जब ये पत्ते कुमल और नए होते हैं तो एक गहरे हरे रंग और हलके नीले रंग के होते हैं ये पत्ते विटामिन C, विटामिन B और विटामिन A में समरिध्ध हैं ये पत्ते विभिन अन्य पोशक तत्वों में भी समरिध्ध होते हैं आम के पत्ते में शक्तिशाली इंटियोक्सिडेंट गुन होते हैं क्योंकि आपने अधिकतर आम के पत्तों का इस्तेमाल पूजा पाठ के लिए किया होगा लेकिन आम के पत्तों का सिवन करने से आप स्वास्थे से जुड़ी हुई कई बिमारियों से छोटकारा पा सकते हैं तो आईए जानते हैं कि आम के पत्तों से किन किन बिमारियों को हम दूर भगा सकते हैं सबसे पहले तो आम का पत्ता डाइबिटीज रोग में राम बान इलाज की तरह कारे करता है मधुमेह के उपचार के लिए आम के पत्ते बहुत उप्योगी होते हैं आम के पेर की कूमल पत्यों में एंथोकाइनाइडीस नामक टैनिन होता है जो प्रार्यमभिक मधुमेह के इलाज में मदद करता है पत्यों को सुखा कर पीस लें और उस पाउडर का उपयोग करें यह मधुमेह की रक्त नलिकाओं के रोग और मधुमेह के रेटिनुपैथी क इलाज करने में भी मदद करता है, आमके पत्ते इस उदेश्यक के लिए बहुत अच्छे हैं, रात भर एक कप पानी में पत्तियों को भिंगोएं, मधुमेह के लक्षणों को दूर करने के लिए इस पानी को छान कर पिएं, यह हाईपर गलेसेमिया का भी इलाज करने में सहाय करता है, पत्तियों में तीन बीटा तार के रोल नामक एक योगिक और एथिल एसिटेट अर्क होता है, जो जीएस लिटीफ होर को सक्रिय करने और गलाइकोजन के संशलेशन को प्रोथसाहित करने के लिए इंसुलीन के साथ सहक्रियात मक्ता करता है, जिससे कि आपका मधु में कंट्रोल में आजाता है, इसके आलावा आप आम के पत्तों का उप्योग रक्त चाप को कंट्रोल करने के लिए भी कर सकते हैं, ये पत्ते रक्त चाप को कम करने में मदद करते हैं, क्योंकि इन में रक्त चाप को कम करने वाले गुन होते हैं, ये रक्त वाहिकाओं को रखने में भी कारगर होते हैं चिंदा के कारण बेचैनी से पीडित लोगों के लिए आम के पत्ते एक अच्छा घरेलू उपाय प्रदान करते हैं नहानिक के पानी में दो से तीन गलास आम के पत्तों से बनी चाय डालें इससे सूस्ती का इलाज होता है और शरीर ताजा आम के पत्ते गुर्दे की पत्तरी और पित्त की पत्तरी का इलाज करने में मदद करते हैं आम के पत्तों के पाउडर का दैनिक सेवन जो की चाय में सुखाय गए हों ये ध्यान रखें कि पत्ते चाय में सुखाय हुए हों इनका आप नियमित रुप से उपयोग करें रात म एक ग्लास पानी में पाउडर मिला कर रखें इसमें श्टोंस को तोड़ने और उन्हें बाहर निकालने में मदद मिलती है आम के पत्तों का सिवन है खांसी का देशी इलाज आम के पत्ते सभी प्रकार की श्वसन समस्याओं के लिए अच्छे होते हैं यह विशेश रूप से सर्दी ब्रोंकाइटिस और अस्थमा से पिडित लोगों के लिए उपयोगी है थोड़ा शेहद के साथ पानी में आम के पत्तों को उबाल कर कारहा तयार करें यह कारहा पीने से खांसी को प्रभावी ढंक से ठीक करने में मदद मिलती है यह आवाज हानी यानि की गला बैठने पर का सबसे अच्छा इलाज माना जाता है इसके आलावा यह पेचिस में भी बेहद लाफकारी साबित होता है आम के पत्ते पेचिश यानि की खून बहने वाली पेचिश के इलाज में बहुत मदद करते हैं छाया में सुखा कर पत्तों का पाउडर तयार कर लीजिए फिर रोजाना पानी के साथ दो से तीन बार इस जाना माना इलाज है कान दर्द काफी परिशान कर सकता है इस घरेलू उपचार का उपयोग करके आप कान दर्द से रहत प्राप्त कर सकते हैं आम के पत्तों से निकाले जाने वाले रस का एक चमच कान का दर्द से रहत देता है रस का उपयोग करने से पहले रस को थोड़ा है zor sip लें करने इसके अलावा जली हुए तवेका धर्सक्रेट की एक मुठी राक कंद करमो हैं इससे तुरंक रहत मके इसके उपयों के बादड घ्ळलन में भी रहत मिलते हैं इसके साथ साथ ये हीचकी को रोकने का धर्सक्रेग व्हुंफ मनसे कीजी दिजिया से पीडित हैं तो आम के फत्ते एक अच्छा घरेलू उपाय हो हुच ही के फत्त कुछ जलाएं और दूए में वहा सुपायों Bye करेगा इसके साथ साथ स्टोमक टॉनिक है आम का पत्ता गर्म पानी में कुछ आम के पत्ते डालें एक धक्कन के साथ कंटेनर बंद करें और इसे रात भर ऐसे ही छोड़ दें अगली सुबह पानी को फिल्टर करें और इसे खाली पेट पीएं इसका नियमित सेवन एक प्योग करना आसान है एंटियोक्सिडेंट और गुन रोधी गुन विभिन बीमारियों का कुशलता पुर्वक इलाज करते हैं तो देखा दोस्तों आप सभी आम तो खाते ही हैं आप सभी को बहुत पसंद हैं लेकिन आम के पत्तों कावी अगर आप सेवन करते हैं नियमित कर दोस्तों